नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल शिक्षक भर्ती के चैनल Jaiswal Coaching Center पर। दोस्तों मैं आपके साथ जायसवाल सर। दोस्तों बात करेंगे सीडीपी यानी चाइल्ड डेवलपमेंट एंड pedagogy के बाल विकास शिक्षा शास्त्र के टॉप थर्टी प्रश्न। दोस्तों ये सभी प्रश्न आपके सिलेबस, आपके एग्जाम पैटर्न पर शिक्षक भर्ती में पूछे गए प्रश्न हैं या संभावित प्रश्न हैं। इसके पिछले क्लासेस देखने के लिए आप लोग यहाँ पर बेल आइकन पे, आई कार्ड पे लिंक आएगा, आप लोग देख सकते हैं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं तीस प्रश्नों के। ये महारथी प्रश्न है और ये ग्रेड थर्ड यानी कि जो संविदा शिक्षक का पेपर हुआ था दोस्तों, आपको पता है 2012 में हुआ था, यहाँ पे तेरह टाइपिंग हो गया है, ठीक है। 2013 में रिजल्ट आया था, 2012 में पेपर हुआ था, यहाँ पे टाइपिंग में आपका तेरह लिखा गया है, ठीक है, ग्रेड थर्ड का जो पेपर हुआ था। व्यक्तिगत मापन की व्यक्तिनिष्ठ निधि है, ये आपके संविदा शिक्षक में पूछा गया प्रश्न है, प्रीवियस ईयर का प्रश्न है। तो व्यक्तित्व मापन की व्यक्तिनिष्ठ विधि कौन सी होगी, सभी लोग कमेंट करेंगे दोस्तों, अगर आपसे आ रहा है इसका आंसर पता है, सभी लोग इसका कमेंट करेंगे। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, व्यक्ति इतिहास हो जाएगा, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। व्यक्तित्व मापन की व्यक्तिनिष्ठ जो निधि है वह व्यक्ति इतिहास होती है, यानी पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या है दोस्तों। एक कर्महीन व असफल अभ्यर्थी हताश होकर अपनी संपूर्ण जिम्मेदारी किसी अन्य को सौंप देना, यह उदाहरण है। दोस्तों बेहतरीन लाजवाब प्रश्न है सिलेक्शन की दृष्टि से, शिक्षण शास्त्र की दृष्टि से, कि एक कर्महीन व असफल विद्यार्थी कैसा है, कर्महीन है, यानी कर्म नहीं करना चाहता है, असफल अभ्यर्थी है, वह हताश होकर अपनी संपूर्ण जिम्मेदारी जो है किसी अन्य को सौंप देना, यह उदाहरण कहलाएगा दोस्तों। किसका उदाहरण है, आश्रित व्यवहार का। उसका व्यवहार है कर्महीन, पहले कर्महीन असफल है उसका व्यवहार है, तो आश्रित व्यवहार के कारण ही वह अन्य को जिम्मेदारी अपना सौंप देना, यह उदाहरण होगा, आश्रित व्यवहार का उदाहरण हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या दिया गया है। फ्रॉयड के अनुसार किस अवस्था में कामेच्छाएं सापेक्ष रूप से निष्क्रिय हो जाती हैं, ठीक है, निष्क्रिय रहती हैं, ठीक है दोस्तों। फ्रायड के अनुसार जो है किस अवस्था में जो है कामेच्छाएं जो सापेक्ष के रूप में निष्क्रिय रहती हैं, किसके रूप में, सापेक्षता के रूप में निष्क्रिय रहती हैं, मुखीय, गुदीय, लैंगिक या आपका प्रसुप्ति। सभी आंसर कमेंट करेंगे तो आपका कौन सा हो जाएगा, ऐसी अवस्था जो प्रसुप्त अवस्था में कामेच्छाएं सापेक्ष रूप से निष्क्रिय रहती हैं, किस अवस्था में, प्रसुप्त अवस्थाएं में, फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा। ये भी आपके देखिए ग्रेड थर्ड संविदा शिक्षक में पूछा गया प्रश्न है 2012 में, इस यहाँ पे टाइपिंग में 2013 हो गया है। तो एक बालक प्रतिदिन कक्षा से भाग जाता है, वह बालक कैसा होगा? दोस्तों ऐसा बालक जो प्रतिदिन कक्षा से भाग जाता है, क्या वह बालक सामान्य बालक श्रेणी में आएगा, पिछड़े बालक में, कुसमायोजित बालक में या विकलांग बालक श्रेणी आएगा? तो भाग जाता है तो भाग जाता है तो विकलांग तो होगा नहीं, ठीक है।
तो कैसा होगा, कैसा बालक कहलाएगा? सभी लोग कमेंट करेंगे दोस्तों। देखिए समान बालक भी नहीं हो सकता क्योंकि वह कक्षा से भाग जाता है, ठीक है। तो कैसा बालक कहलाएगा? तो एक बालक जो प्रतिदिन कक्षा से भागता है वह बालक आपका कुसमयोजित बालक कहलाएगा। कैसा? कुसमयोजित कहलाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। स्वयं की भावनाओं एवं विचारों को बिना परिणाम सोचे व्यक्त करने वाला क्या कहलाता है? दोस्तों इंपॉर्टेंट प्रश्न है। स्वयं की भावनाओं एवं विचारों को बिना परिणाम सोचे व्यक्त करने वाला है क्या? मनोविकृत कहलाता है, स्नायु दुर्बल है, विक्षिप्त है या चक्र विक्षिप्त है? सिलेक्शन के लिए दोस्तों आपको जो मैंने पहले प्रैक्टिस कराया था बाल विकास के जो सीडीपी के प्रश्न है, मनोवैज्ञानिक प्रश्न है, स्किनर हो गए, पाला हो गए, थॉर्नडाइक हो गए, इनका बेहतरीन लाजवाब क्लास होगा। इनके पार्ट वाइज अभी क्लासेज होंगी बेहतरीन। इनको डिटेल से प्रति मनोवैज्ञानिक का एक दिन में प्रत्येक अलग अलग से इनका डिटेल के साथ करेंगे, क्योंकि जो ये प्रश्न आते हैं यहीं से प्रश्न आते हैं और यहीं से सिलेक्शन होना है। तो क्लासेज इंपॉर्टेंट है, चैनल इंपॉर्टेंट है और ये परिवार इंपॉर्टेंट है। तो स्वयं की भावनाओं एवं विचारों को बिना परिणाम सोचे व्यक्त करने वाला है क्या है दोस्तों? वह आपका चक्र विक्षिप्त कहलाता है। फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। एस सी टी को विकसित किया है दोस्तों। दोस्तों जो आपका एस सी टी है उसको विकसित किया, किसने विकसित किया था? तो एस सी टी को आपको विकसित करने वाले जो हैं पाइन एवं टेंडलर हैं। ये ग्रेड फर्स्ट लेवल का आपका प्रश्न है। अब दोस्तों आपके चैप्टर चलेगा व्यक्तिगत विभिन्नताएं एवं अधिगमकर्ता समायोजन एवं विविध। ये आपके चैप्टर का है, ये आपके चैप्टर में दिया गया है। और पहला ही प्रश्न इससे ले रहे हैं जो रीट एग्जाम में पूछा गया आपके लेवल सेकंड में कि व्यक्तिगत भेद में हम पाते हैं। दोस्तों व्यक्तिगत भेद में हम पाते हैं विचनशीलता, प्रतिमानता या दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो व्यक्तिगत भेद में हम लोग क्या पाते हैं दोस्तों? तो व्यक्तिगत भेद में विचनशीलता भी होता है और प्रतिमानता भी होता है। तो दोनों फर्स्ट और सेकंड यानी कि तीसरा ऑप्शन आप लोगों का सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। ये भी रीट एग्जाम में 2015 में पूछा गया प्रश्न था, इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपके सिलेक्शन की दृष्टि से, टीटी एग्जाम के दृष्टि से, यानी शिक्षक भर्ती के, के लिए और शिक्षक भर्ती में सिलेक्शन पाने के लिए। तो व्यक्तिगत भेद पाए जाते हैं। जो व्यक्तिगत भेद होते हैं वह बुद्धि स्तर में पाए जाते हैं, अभिवृत्ति में पाए जाते हैं, गतिवाही योग्यता में पाए जाते हैं या इन सभी में पाए जाते हैं। तो व्यक्तिगत भेद पाए जाते हैं, कहाँ पर पाए जाते हैं दोस्तों? तो बुद्धि स्तर पर भी पाए जाते हैं, बुद्धि स्तर पर भी व्यक्तिगत भेद होते हैं, सबकी अपनी अपनी आईक्यू लेवल होता है। अभिवृत्ति में भी व्यक्तिगत भेद होते हैं, गतिवाही योग्यता पर भी व्यक्तिगत भेद होते हैं, यानी इन सभी में व्यक्तिगत, व्यक्तिगत भेद जो है या भेदता पाई जाती है। तो उपरोक्त सभी हो जाएंगे।
अगला प्रश्न देख लेंगे, यह भी इंपॉर्टेंट है, ऐसा प्रश्न आता है, चयन संबंधी आता है कि व्यक्तिगत विभिन्नता का या इसके लक्षण स्रोत विशेषताएं हैं। यानी जो व्यक्तिगत भिन्नता होती है या इस जो सभी लोग जानते हैं व्यक्तिगत व्यक्तियों में विभिन्नताएं होती हैं, तो इनमें जो लक्षण और शोध के आधार पर विशेषताएं क्या क्या है, लक्षण और शोध के आधार पर विशेषताएं बताना है, ठीक है, कौन कौन से हैं। ये आपका कूट भाषा दिए रहेगा एग्जाम में, आपको सही कूट भाषा का चयन करना पड़ेगा, ठीक है। तो हम बता देते हैं कौन है, first second third fourth five six, ठीक है, आपकी ये सभी छः, ठीक है, जो छः आपके दिए गए हैं ना, ठीक है, यहाँ पे ये छः के छः जो हैं आपके व्यक्तिगत भिन्नता या लक्षण या स्रोत की विशेषताएं हैं। विकास दर, अधिगम क्षमता, लिंग भेद, वातावरण, शील गुण, वंशक्रम, ये जो छः हैं आपके ऑप्शन, सभी ऑप्शन जो है व्यक्तिगत भिन्नता या इसके लक्षण या स्रोत की विशेषताएं हैं, यानी आपका फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों क्लासेज वीडियो कैसे लगे, इंपॉर्टेंट है, वीडियो को लाइक शेयर करते रहें। आपका परिवार है, अपना परिवार है, और अपने परिवार को प्रेम, स्नेह और आगे रखना बहुत ही ज़रूरी दोस्तों। अगला प्रश्न देख लेते हैं, स्क्रीन पर है, यह भी रीट एग्जाम में, आरटीटी एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है, यानी राजस्थान शिक्षक भर्ती, प्राथमिक शिक्षा भर्ती में, और जो संविदा शिक्षक हुआ था 2012 में, उसमें भी यह प्रश्न आया है। यानी कि एक अध्यापक किसी भी समूह में समुदाय आधारित व्यक्तिगत विभिन्नताओं को समझ सकता है। एक अध्यापक जो है किसी भी समूह में समुदाय आधारित व्यक्तिगत विभिन्नताओं को समझ सकता है। आँखों के संपर्क के आधार पर समझ सकता है, बुद्धि के आधार पर, या भाषा एवं अभिव्यक्ति के आधार पर, या गृह कार्य के आधार पर। तो एक अध्यापक किसी भी समूह में समुदाय आधारित व्यक्तिगत विधाओं को समझ सकता है। कैसे समझ सकता है दोस्तों? तो वह भाषा एवं अभिव्यक्ति के आधार पर समझ सकता है। सभी प्रश्न हाई लेवल वाले हैं, सिलेक्शन वाले हैं दोस्तों। जी हाँ, सिलेक्शन पाना है तो क्लासेस तो करना पड़ेगा, क्लासेस देखना पड़ेगा, क्वेश्चन को वीडियो अंत तक देखना पड़ेगा। अगला प्रश्न देखेंगे, व्यक्तित्व भिन्नता के प्रकार को ये गुण समूह व्यक्ति नहीं करता। कौन सा गुण समूह जो व्यक्ति व्यक्तित्व भिन्नता के प्रकार का, तो दोस्तों व्यक्तित्व भिन्नता के प्रकार को गुण या समूह को व्यक्ति नहीं करता है। देखिए, ना ही शारीरिक समानता दे दिया तो भिन्नता कहाँ से आएगी, सभी में समानता दिया है तो यानी कि जो ये सभी ये चारों ऑप्शन जो हैं दोस्तों, ये व्यक्तित्व भिन्नता के प्रकार या गुण के समूह को व्यक्त नहीं करेंगे, क्योंकि सभी में समानता दे दी गया, तो समानता में आपकी भिन्नता कहाँ आएगी, ठीक है, तो ये प्रकार आपके गुण समूह में नहीं होगा, यानी फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्या स्क्रीन पर प्रश्न दिया गया है कि व्यक्तिगत विभिन्नताओं को ध्यान में रखते हुए विद्यार्थियों के शिक्षण के लिए प्रयोजन के निर्माता थे, प्रोजेक्ट मेथड के निर्माता कौन थे? दोस्तों ग्रेड सेकंड में पूछा गया प्रश्न है कि व्यक्तिगत विभिन्नताओं को ध्यान में रखते हुए विद्यार्थियों के शिक्षण के लिए परियोजना के निर्माता कौन थे? Thorndike, Kilpatrick, Parkhurst, Watson.
तो आपका किलपैट्रिक है। सभी लोग नोट कर लेंगे। व्यक्तिगत भिन्नता को ध्यान में रखते हुए विद्यार्थियों के शिक्षण के लिए जो परियोजना के निर्माता यानी प्रोजेक्ट मेथड किलपैट्रिक हैं। अगला प्रश्न देखेंगे। ये ऐसे प्रश्न CTET यूपी टेट में पूछे गए प्रश्न है, तो mp tet में भी चांसेज हैं दोस्तों कि दो बालकों का व खा किस प्रकार का व्यवहार उनमें भेद को प्रदर्शित नहीं करता। देखिए दोस्तों, दो बालक हैं जिनका नाम का और खा है, तो ये जो इनका कौन सा प्रकार है जो व्यवहार में जो इनका भेद जो है प्रदर्शित नहीं करता है, ठीक है। तो हम डायरेक्टली आंसर पर आएंगे दोस्तों। का खा से अधिक लंबा है जबकि का खा से मोटा है, तो मोटा और लंबा होना यह दोस्तों व्यवहार में नहीं होता, मोटा लंबा ये शारीरिक वृद्धि में आ जाएगा, ठीक है। और प्रश्न क्या पूछा गया है, किस प्रकार का व्यवहार उनमें भेद प्रदर्शित नहीं करता। तो मोटा होना, लंबा होना, पतला होना यह आपका नहीं करेगा, बाकी यह करेगा। स्वयं को चोट लगने पर कार होता है जबकि खा ऐसी परिस्थिति में शांत रहता है, तो ये व्यवहार हो सकता है, ठीक है। किसी रोते हुए शिष्य को देखने पर का अपनी चॉकलेट उसे दे देता है जबकि खा उसे नज़रअंदाज कर देता है, तो ये क्या है, ये आपका है। का को गणित में रुचि है जबकि खा को कला में है, तो ये क्या हो गया, व्यवहार हो जाता है, रुचि हो गया, स्नेह हो गया, प्रेम हो गया, ठीक है, निष्ठा हो गई। लेकिन अगर मोटा पतला, ठीक है, ऐसा आ गया, काला गोरा आ गया, तो ये आपके व्यवहार के भेद को प्रदर्शित नहीं करेगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, आरटीटी लेवल सेकंड में पूछा गया प्रश्न है और कि प्रजातिगत विभिन्नताओं को समझने में निम्न में से क्या मददगार साबित नहीं होगा। प्रजातिगत मतलब समझ समझ सकते हैं सभी लोग, ठीक है। जातिगत, प्रजाति मतलब अलग-अलग जातियां होती हैं, उनको प्रजाति बोला जाता है। तो प्रजातिगत जो विभिन्नताएं होती हैं उनको समझने में से क्या मददगार साबित नहीं होता है। मूल व्यवस्था, तो मूल व्यवस्था जो होती है समझदार होती है कि नहीं होती है, होती है दोस्तों, ठीक है। और शाब्दिक व अशाब्दिक संप्रेषण समझने में मददगार होती है, बिल्कुल सही बात है। अधिगम प्रक्रियाएं व विभिन्नताएं की व्यवस्थाएं जो होती हैं ये भी प्रजातिगत विभिन्नताओं को समझने में मददगार साबित होती हैं। लेकिन जो बुद्धि होती है यह प्रजातिगत विभिन्नताओं को समझने में मददगार साबित नहीं होती, तो आपका बुद्धि सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे क्या है दोस्तों, ग्रेड फर्स्ट लेवल का प्रश्न है, यानी वर्ग एक का प्रश्न है आपका कि व्यक्तिगत विभिन्नता के कारक होते हैं। तो व्यक्तिगत विभिन्नता के कारक कौन-कौन होते हैं, सभी लोग कमेंट करेंगे, अपना अपना स्कोर बताइए दोस्तों। व्यक्ति, व्यक्तिगत विभिन्नता के कारक तो वंशागत एवं वातावरणीय कारक होते हैं। जो व्यक्तिगत विभिन्नता में कारक होते हैं, एक वंशागत होता है, एक वातावरण होते हैं, ठीक है। वंशगत मतलब वंशगत होते हैं, ये इसका है उसका है, जातिगत हो गया, वंश मतलब यही हो गया ना, जातिगत हो गए विभिन्नता। और वातावरण के आधार पर, ये इस वातावरण में है, ठीक है, तो वातावरण के आधार पर कारक होते हैं व्यक्तिगत विभिन्नता में, और वंशागत होते हैं। थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। <clears throat> चलिए दोस्तों अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न शुरू करने, शुरू करने से पहले वीडियो में लाइक जरूर आना चाहिए, एक छोटा सा लाइक, एक प्यार सा प्यारा भरा एक कमेंट आना चाहिए, फीडबैक आना चाहिए, क्लासेस चलती रहेंगी। अगला प्रश्न यह है व्यक्तिगत भिन्नता का कारण नहीं है। दोस्तों ज़्यादातर प्रश्न ये आते हैं कि व्यक्तिगत भिन्नता का कारण है, ठीक है, लेकिन इस प्रश्न में निगेटिव प्रश्न आ गया, मतलब व्यक्तिगत भिन्नता का कारण नहीं है, ये भी जानना। इसके लिए कि व्यक्तिगत भिन्नता के जो कारण होते हैं हमें सभी कारणों का पता होना चाहिए, ठीक है। जैसे वंशानुक्रम कारण होता है, वातावरण होता है, साक्षरता हो गई, ये व्यक्तिगत भिन्नता के कारण होते हैं। वंशानुक्रम के कारण व्यक्तिगत विभिन्नता होती है, वातावरण के कारण होती है, अभी हमने दो ये पढ़ ही लिया है। साक्षरता पर भी होती है व्यक्तिगत भिन्नताएं, ठीक है। लेकिन आर्थिक समानता जो दे दिया गया, समानता जो है भिन्नता में मेल नहीं खाता है, भिन्नता यानी अलग अलग, समानता यानी कि सेम, तो ये आपके अलग है, डिफरेंट हो जाएगा, ठीक है। तो व्यक्तिगत भिन्नता का कारण आर्थिक समानता नहीं होगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या पूछा जा रहा है। व्यक्तियों के मध्य पाई जाने वाली असमानता को निम्न में से क्या कहा जाता है? दोस्तों जो व्यक्तियों के मध्य पाई जाने वाली असमानता होती है उसको क्या कहा जाता है? व्यक्तित्व विभिन्नता, शीलगुण भिन्नता, अनुवांशिक कारक या वातावरणीय कारक। तो व्यक्तियों के मध्य पाई जाने वाली जो असमानता होती है उसको बाल विकास यानी सीडीपी में दोस्तों व्यक्तित्व भिन्नता बोला जाता है। पहला ऑप्शन आप लोगों का सही हो जाएगा। ये लाजवाब प्रश्न है, CTET में बहुत बार पूछा गया है, mp tet में चांसेज है दोस्तों, जी हाँ चांसेज हैं, और वर्ग एक में भी ऐसे प्रश्न आते हैं। किशोरावस्था में कुछ किशोरे जो हैं, किशोर और किशोरियों की घरेलू कार्यों के प्रति नकारात्मक अभिवृत्ति हो जाती। जैसे बालक या बालिका होते हैं, जैसे यहाँ पे किशोर और किशोरियों दे दिया गया, यानी बालक और बालिकाएं, ठीक है। किशोरावस्था में आप लोग सभी लोग जानते हैं जो 12 से 18 वर्ष की होती है बच्चों की किशोरावस्था होती है। तो इस एज में जो है बालक और बालिकाएं घरेलू मतलब घर के कार्य के प्रति जो है नकार नकारात्मक अभिवृत्ति होती है, ठीक है। तो कुछ की खेलों के प्रति सकारात्मक अभिवृत्ति होती है, खेल में सकारात्मक अभिवृत्ति दिखाते हैं। तो ये जो निष्पादन योग्य भिन्नता कहलाती है, ठीक है, घर के कार्य में नकारात्मक अभिवृत्ति और खेल में सकारात्मक अभिवृत्ति, तो ये निष्पादन योग्यता भिन्नता क्या कहलाती है, ठीक है दोस्तों। तो ये आपकी क्या कहलाएगी, यह गत्यात्मक भिन्नता कहलाएगी। कैसे? ये गत्यात्मक कि घर के कार्य में नकारात्मक अभिव्यक्ति करते हैं और खेल में सकारात्मक अभिव्यक्ति, तो ये आपके क्या हो जाएगा, गत्यात्मक भिन्नता हो जाएगी। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या स्क्रीन पर है। हम सभी अपनी बुद्धि, प्रेरणा, अभिरुचि आदि के संदर्भ में भिन्न होते हैं। सभी लोग जानते हैं, सभी लोग आप लोग जानकार हैं, अनुभवी हैं, शिक्षक हैं, शिक्षिकाएं हैं, भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं। तो हम सभी अपनी बुद्धि, प्रेरणा और अभिरुचि आदि के संदर्भ में भिन्न होते हैं। तो यह सिद्धांत किससे संबंधित है? CTET 15 में आ गया, आया हुआ प्रश्न है, शिक्षा भर्ती में पूछा गया प्रश्न है, तो आपके संभावित प्रश्न हो सकता है आपके एग्जाम का। तो हम सभी अपनी बुद्धि, प्रेरणा, अभिरुचि आदि के संदर्भ में भिन्न होते हैं। यह सिद्धांत, यह सिद्धांत जो आपका संबंधित है किससे है? तो व्यक्तित्व भिन्नता से संबंधित है, ठीक है। जो भिन्नताएं हो अपनी अपनी बुद्धि, प्रेरणा, अभिरुचि, ये क्या हो जाएगा, व्यक्तित्व भिन्नता कहला जाएगी। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या है दोस्तों।
किसी का लेखक, किसी का वक्ता, कोई नेता, कोई अनुयायी बनने की प्रवृत्ति रखता है, जिस भिन्नता को प्रदर्शित करता है। दोस्तों, कोई लेखक बनना चाहता है, कोई वक्ता बनना चाहता है, कोई नेता बनना चाहता है, कोई अनुयायी बनना चाहता है, ये जो प्रवृत्ति है बनने की, ठीक है, तो किस भिन्नता को प्रदर्शित करेगा? तो किस भिन्नता को प्रदर्शित करेगा? शिक्षा शास्त्र सीडीबी का लाजवाब प्रश्न है। जी हाँ, लाजवाब प्रश्न है। यहाँ पे सिलेक्शन नहीं, टॉप रैंक हासिल करना है, और टॉप रैंक हासिल करना है ऐसे लेवल की तैयारी होनी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, ऐसे लेवल की तैयारी करना है हाई लेवल की, तो चैनल को अभी सदस्यता हासिल कर लेंगे, सब्सक्राइब कर लेंगे। और जितने भाई बहन ने अभी सब्सक्राइब कर लिया है सभी को दिल से धन्यवाद और thanks है सभी का दिल से दोस्तों। जी हाँ, दिल से दुआ निकल रही है, आप लोगों का सिलेक्शन होगा। जी हाँ, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? किसी का लेखक, किसी का वक्ता, कोई नेता, कोई अनुयायी बनने की प्रवृत्ति रखता है। यह विभिन्नता किस प्रदर्शित करता है? किस विभिन्नता को प्रदर्शित करता है? तो यह आपके अभिवृत्ति की विभिन्नता को प्रदर्शित करता है। फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। किसी कार्य को करने की विशिष्ट विशिष्ट क्षमता को रखना जिस भिन्नता को प्रदर्शित करता है। सभी लोग कमेंट करेंगे दोस्तों। जी हाँ, किसी कार्य को करने की विशिष्ट क्षमता को प्रदर्शित करता है। किसको प्रदर्शित करता है भैया? अभिवृत्ति को, अभियोग्यता को, रुचि को, अभिधारणा को। दो दोस्तों 2015-16 में आपका ग्रेड फर्स्ट वर्ग एक का पेपर हुआ था संविदा शिक्षक में, उसमें पूछा गया प्रश्न है कि किसी कार्य को करने की विशिष्ट क्षमता को क्या कहते हैं? अभिवृत्ति कहते हैं, अभियोग्यता कहते हैं, रुचि कहते हैं, या आपका अभिधारणा कहते हैं। दोस्तों किसी कार्य को करने की विशिष्ट क्षमता को क्या कहा जाता है? तो आपके अभियोग्यता कहा जाता है। ठीक है, उसकी विशिष्ट क्षमता यानी कि उसकी अभियोग्यता कहलाएगी, उसके अंदर की योग्यता, उसके आंतरिक योग्यता कहला जाएगी। सेकंड ऑप्शन आप लोगों का सही हो जाएगा। अगला प्रश्न CTET लेवल सेकंड में, आपको पता है CTET में दो लेवल होते हैं, फर्स्ट और सेकंड लेवल में। ठीक है, तो सेकंड लेवल में प्रश्न आया, सेकंड लेवल में यानी हाई लेवल का प्रश्न है, यानी कि रेंजुली प्रतिभाशाली की अपनी परिभाषा के लिए जाने जाते हैं। दोस्तों रेंजुली जो है आपके प्रतिभाशाली की अपनी परिभाषा के लिए जाने जाते हैं। कौन सी परिभाषा के लिए आपके रेंजुली जानी जाती है या जाने जाते हैं? सभी लोग कमेंट करेंगे। यहाँ पर त्रि त्रिवृत्ति पर, ठीक है, रेंजुली प्रतिभाशाली की अपनी त्रिवृत्ति परिभाषा के लिए जाने जाते हैं। अगला प्रश्न लाजवाब है, सिलेक्शन वाला प्रश्न है, इस पर कमेंट आना चाहिए। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, स्वागत अभिनंदन है शिक्षक भर्ती के चैनल पर। जायसवाल सर आपको, जी हाँ दोस्तों, जायसवाल सर आपको हाथ फैलाकर अभिनंदन है, स्वागत करते हैं शिक्षक भर्ती के चैनल पर। और दिल से जो भी बोलिएगा दिल से कमेंट कीजिएगा। विशिष्ट बालक है, जो बालक विशिष्ट है, बालक कैसा है? विशिष्ट है। विशिष्ट बालक सृजनात्मक होते हैं, बाल अपचारी होते हैं, दिव्यांग होते हैं, या सभी हो जाएगा। दोस्तों जब बालक विशिष्ट होगा तो दिव्यांग हो ही नहीं सकता। जब बालक विशिष्ट होगा तो क्या दिव्यांग हो सकता है? हो सकता है, क्योंकि बालक विशिष्ट है। ऐसा नहीं कि दिव्यांग बालक विशिष्ट नहीं हो सकता, हो सकता है, चांसेज हैं दोस्तों, क्योंकि जिसके अंदर जुनून होता है कुछ करने का वो जरूर कर जाता है, अपनी शारीरिक भिन्नता के कारण नहीं रुकता है। करना है तो करना है, जुनून होना चाहिए। तो विशिष्ट बालक दिव्यांग भी हो सकता है, सृजनात्मक भी होगा, बाल अपचारी भी हो जाएगा, यानी ये सभी हो जाएगा। ठीक है, तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? उक्त सभी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे, बालक का सामाजिक व्यवहार प्रभावित होता है। दोस्तों जो बालक का सामाजिक व्यवहार है वह प्रभावित होता है, किससे प्रभावित होता है? संस्कृति जिसमें वह जन्म लेता है, पर्यावरण जहां वह रहता है, आर्थिक स्तर पर जहां से वह आता है। अब यहाँ पे दिया गया है कूट भाषा, संकेत, केवल ए सही है, बी सही है, ए बी सी, ए सी कौन सही है? तो बालक सामाजिक व्यवहार प्रभावित होता है, किससे किससे होता है? बालक का सामाजिक व्यवहार प्रभावित होता है, किससे किससे होता है दोस्तों? सभी लोग कमेंट करेंगे। तो बालक का जो सामाजिक व्यवहार होता है, संस्कृति जिसमें वह जन्म लेता है उससे भी प्रभावित होता है, पर्यावरण जहाँ वह आसपास के वातावरण में रहता है, ठीक है, उससे भी प्रभावित होता है, और आर्थिक स्तर जहाँ से वह आता है, अपने परिवार का आर्थिक स्थिति, ठीक है, उस पर भी आपका प्रभावित होता है। तो ये सभी जो तीनों ऑप्शन हैं, बालक के सामाजिक व्यवहार प्रभावित होते हैं। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न देख लेते हैं। अंतः व्यक्तित्व जो होती है, ठीक है, विभिन्नता का आयाम क्षेत्र है। जो आपके अंतः व्यक्तित्व होती है उनकी विभिन्नता का आयाम या क्षेत्र होता है, वह आपका होता है एक व्यक्ति की रुचियों में भिन्नता। अंतः व्यक्तित्व, अंतः मतलब क्या होगा? एक अंतः मतलब अंदर व्यक्तित्व जो होता है उनकी भिन्नता आयाम क्षेत्र क्या कहलाता है? एक व्यक्ति की रुचियों में भिन्नता कहला जाएगी। अगला प्रश्न देख लेते हैं। क्या अगला प्रश्न देखना चाहते हैं? पांच प्रश्न और रह गए हैं दोस्तों, पांच प्रश्न और हैं। एक बच्चे को अकेलापन और एकांत पसंद है, यह स्वभाव जिससे संबंधित है। दोस्तों कोई भी बच्चा या बच्ची है, बालिका या बालिका है, उसको अकेलापन और अकेलापन और एकांत पसंद है, यह आपका स्वभाव किससे संबंधित हो जाएगा? तो कोई भी बालक या बालिका जिसको एकांत पसंद है दोस्तों, एकांत वातावरण पसंद है, ऐसा बालक जो है सामाजिक भिन्नता कहला जाएगा। एकांत मतलब अकेले रहना, समाज में नहीं रहना, तो वह सामाजिक भिन्नता कहला जाएगा, क्योंकि आयु भिन्नता होगा नहीं, संस्कृति भिन्नता होगा नहीं, प्रजाति भी नहीं हो सकता। एकांत रहना चाहता है तो वह सामाजिक भिन्नता किससे संबंधित है? उसका स्वभाव सामाजिक भिन्नता से संबंधित हो जाएगा।
अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्या प्रश्न पूछा जा रहा है। छात्रों में सीखने की योग्यता संबंधी विभिन्नता का क्षेत्र है। सभी लोग कमेंट करेंगे। लाजवाब प्रश्न है, लाजवाब क्लास चल रही है दोस्तों। दोगुनी एनर्जी के साथ क्लास शुरू करते हैं। ये आप लोगों का प्रेम स्नेह है दोस्तों, जिससे हम एनर्जी फुल क्लास शुरू करते हैं, एनर्जी फुल क्लास में रहते हैं। जी हाँ, इसी तरह प्रेम और स्नेह बनाए रखें, लाइक शेयर करते रहेंगे। तो छात्रों में सीखने की योग्यता संबंधी विभिन्नता का क्षेत्र कौन होता है? सभी लोग कमेंट करें। क्या वह शारीरिक है, मानसिक है, संवेगात्मक है, सामाजिक है? तो छात्रों में सीखने की योग्यता संबंधी जो भिन्नता का क्षेत्र होता है वह आपका हो जाएगा, वह मानसिक हो जाएगा। छात्रों में सीखने की योग्यता संबंधी भिन्नता, ठीक है, तो योग्यता होगी वह मानसिक होती है। आपकी क्षमता होनी चाहिए। आपने यह कहावत सुनी होगी, तेरे अंदर क्षमता है, तेरे अंदर योग्यता है, तू उस योग्य है। अंदर, अंदर मतलब क्या होता है? मानसिक होता है। हम, हम बोलते हैं, आम भाषा में बोलते हैं, होम लैंग्वेज घर की भाषा में बोलते हैं, लेकिन सीडीपी की भाषा यह कहलाती है दोस्तों कि छात्रों में सीखने की योग्यता संबंधी जो भिन्नता का क्षेत्र है वह आपका मानसिक होता है। अगला प्रश्न शिक्षक भर्ती में पूछा गया प्रश्न है, एचटीटी में पूछा गया प्रश्न है कि व्यक्तिगत विभिन्नताओं का क्षेत्र होता है। दोस्तों जो व्यक्तिगत विभिन्नताओं का क्षेत्र है वह लिंग भेद है, शारीरिक रचना है, मानसिक योग्यताएं हैं या सभी है। तो व्यक्तिगत विभिन्नताओं का क्षेत्र जो है सभी लोग जानते हैं लिंग भेद से संबंधित होता है। शारीरिक रचना भी अपना अपना आकार होता है, कोई दुबला पतला छोटा बड़ा है, ठीक है। मानसिक योग्यताएं भी होती, किसी की अच्छी हैं, किसी की समथिंग नॉर्मल है, सामान्य है, ठीक है, तो कोई निम्न है। तो व्यक्तिगत विभिन्नताओं का क्षेत्र ये सभी हैं, तीनों आपके व्यक्तिगत विभिन्नताओं से संबंधित क्षेत्र है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रतिभाशाली शिक्षार्थियों के लिए। दोस्तों जो शिक्षार्थी प्रतिभाशाली होते हैं उनके लिए क्या होगा? CTET में पूछा गया प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा दोस्तों, सेंटर टीचर एबिलिटी टेस्ट में पूछा गया प्रश्न है, सिलेक्शन वाला प्रश्न है कि प्रतिभाशाली शिक्षार्थियों के लिए क्या होगा। अभिक्षमता को कौशल के रूप में समझना, प्रगति के निरीक्षण करने की आवश्यकता नहीं। तो प्रतिभाशाली शिक्षार्थियों के लिए शिक्षक को अनुकूल करना चाहिए, जैसे शिक्षार्थी में बदलाव आता है। प्रतिभाशाली शिक्षार्थी के लिए शिक्षक को क्या करना चाहिए? अनुकूलन करना चाहिए, यानी बालक के जैसे, बालक जैसा अनुकूल चाहता है, वातावरण चाहता है, वैसा करना चाहिए। जैसे शिक्षार्थी में क्या है, बदलाव आता है, ठीक है, वैसे शिक्षक को अनुकूलन करना चाहिए। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न देख लेते हैं। क्या ठीक है दोस्तों, ये आपके विचार दिए गए हैं और इन विचारों के बताना है कि उपर्युक्त में से असत्य विचार कौन सा है। तो असत्य विचार का चयन करना है। तो देखिए मैं बता देता हूँ, शिक्षकों हेतु चुनौती विशिष्ट बालक होते हैं, समान व्यवहार के भी होते हैं और अभिभावकों हेतु समस्या भी होते हैं क्योंकि विशिष्ट बालक हैं, ठीक है। लेकिन अत्यधिक विचलन प्रवृत्ति के हैं, यह आपका असत्य होगा। तो यहाँ पर दिया गया उपर्युक्त में से असत्य कौन सा है, तो पहला ऑप्शन आपका सत्य है, यानी तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या पूछा जा रहा है। व्यक्ति व्यक्तिगत विभिन्नता के वंशानुक्रम कारणों में कौन से नियम के अनुसार अगर बुद्धिमान माता पिता के बच्चे जड़ बुद्धि होते हैं? दोस्तों यह प्रश्न बार बार पूछा गया शिक्षक भर्ती में कि व्यक्तिगत विभिन्नता के वंशानुक्रम कारणों में कौन से नियम के अनुसार ऐसा कौन सा नियम है जिस पर बुद्धिमान माता पिता के बच्चे जो होते हैं जड़ बुद्धि के होते हैं। यानी माता पिता तो बुद्धिमान प्रवृत्ति के हैं लेकिन उनके बच्चे मूर्ख प्रवृत्ति के होते हैं, जड़ बुद्धि के होते हैं। तो यह किस नियम के अनुसार है? समानता का नियम, भिन्नता का नियम, प्रत्यागमन का, या इनमें से कोई नहीं। तो यह किस नियम का हो जाएगा दोस्तों? सभी लोग जानते हैं, सभी लोग जानते हैं कि व्यक्तिगत भिन्नता के वंशानुक्रम कारणों में जो नियम है दोस्तों, प्रत्यागमन नियम के अनुसार अगर बुद्धिमान माता पिता के बच्चे जड़ बुद्धि होते हैं तो यह कौन सा नियम है? प्रत्यागमन का नियम हो जाएगा। किस पर नियम होता है? प्रत्यागमन का नियम कहलाएगा। तो तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों ये एनर्जी फुल क्लास आपको कैसे लगी और ऐसे ही क्लासेस देखना चाहते हैं, जायसवाल सर से रूबरू होना चाहते हैं, Jaiswal Coaching Center से रूबरू होना चाहते हैं और सिलेक्शन पाना चाहते हैं और क्लासेज आपके एग्जाम पैटर्न पर सभी प्रश्न पाना चाहते हैं तो आज ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर क्लासेस थमेंगे नहीं, क्योंकि यहाँ पर जो सपना है, विजय सर का सपना है, वह आप लोगों का सिलेक्शन है। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों का सिलेक्शन है और वह सरकारी सीट है। और अगले साल हम यही आशा करते हैं आप लोगों से कि हमें एक सरकारी सीट यानी अध्यापक अध्यापिका के पद पर नियुक्त होकर हमें या इस परिवार को आगे बढ़ाएंगे। तो धन्यवाद सभी का दोस्तों। हमारी इच्छा राष्ट्र हित में शिक्षा पीडीएफ फाइल नोट्स प्रा-, प्राप्त करने के लिए टेलीग्राम में जरूर सर्च करें Jaiswal Coaching Center. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास पर। जय हिंद साथियों।